जेकर तो अड़ी टाई क्रोड दी लोटरी निकल जेता तुसी की करोगे। सब तो पहला अपना उस तिकटूं फड़ोगे, लबोगे, उस तो बाद दुकानदार ते कोल जाओगे, फिर अपना रिवार जो तुसी जितेया, उसनों हासल करन दी कोशिश करोगे। पर पंजाब दे विच एक जेहा सक्ष है जिस ती टाई क्रोड दी लोटरी निकलिये पर उस दा कोई अधा पता नहीं है। लापता हो गया, हल तक उस दी पाल नहीं हो सकी। थक खार के उसने मीडिया दा सहारा लिया, ते मीडिया दे विच सामने आके उसने जो जानकरी दिती है। तो आडीद कान तो खरीदी होई टिकर दा लगया, टाई क्रोड पिया। ता फिर उस व्यक्ति ने जो दो अपनी फाइल खोली, जिस अपना रेजिस्टर खोल लिया था, उस दे विचे कोई भी नाम अता पता दर्ज नहीं सी। क्योंकि जिस व्यक्ति ने ये लाटरी खरीदी है, उसने टाई क्रोड पे दी लाटरी तलाकी पर उस व्यक्ति ने ना अपना अड्रेस, ना ही अपना नाम दस्या। ताँ दुकानदार ने फिर सामने आके अपील किती है कि उसने जिसने विए टिकट खरीदी है, उटाई क्रोड दी लाटरी उस दी लगी है ते उस सामने आ सके। फाजिल का दा दुकानदार नागालेंड स्टेट लोटरी दा नंबर लग गया अनपशाता व्यक्ति है, हरता किस दी पाल नहीं हो सकी। ता इस जो जदो इस दुकानदार नो जो फाजिल का दे वेचे बावी नाम दा दुकानदार है जदो इसनो फोन आंदे है कि उस दे दुकान तो खरीदे होया लोटरी दा नमबर लाग गया ता उसने सब तो पहला ता लडू खरीदे फिर बन दे दुकानदार आंदे वेचे नजदी की आंदे वेचे तां इंतजार करदा रहा पर दुकानदार ते कोल ओ व्यक्ती लोट्री खरीदन दे ली नहीं पहुंचा तां नागालाइंड स्टेट लोट्री दा एट टिकट लगा इस तो इलावा जेकर देखे जावे ता जदो दुकान तो कोई भी टिकट मुबाइल नंबर जरूर दुकानदार लिख दिया पर एत्य एंगेली होकी है दुकानदार तो तो हुन शायद उपस्ता रहा है